हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? देखिए, भारत जो है ना इस समय दुनिया की सबसे तेज़ी से बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था है, लेकिन आपको ये बताते चलें कि भारत जो है ना बहुत जल्द जो है, ऐसा बताया जा रहा है कि 2030 तक वो जो है ब्रिटेन को क्रॉस करके दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। तो इसके आधार पर भी हम देख रहे हैं कि जो हमारी जो ग्रोथ रेट है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, हमारा ट्रेड भी काफ़ी अच्छा है अन्य राष्ट्रों के अपेक्षा, जबकि इस समय बहुत सारे देशों में मंदी की स्थिति उत्पन्न हो गई है। तो अभी हाल ही में जो गवर्नमेंट डेटा आया है उसके अनुसार जो है भारत का व्यापार घाटा जो था, Trade Deficit, वो अगस्त में बढ़कर अट्ठाईस दशमलव छः आठ अरब रुपए हो गया है। तो सकारात्मक दृष्टिकोण रखते हुए जो वाणिज्य सचिव बी वी आर सुब्रमण्यम हैं, उन्होंने कहा कि चालू वित्त वर्ष के दौरान देश का कुल निर्यात साढ़े चार सौ बिलियन यूएस डॉलर पार करने की उम्मीद है। तो अगस्त में भारत का निर्यात एक दशमलव एक पाँच प्रतिशत घटकर थर्टी थ्री जो बिलियन यूएस डॉलर हो गया, जो 20 महीनों में पहली बार हुआ है, जबकि कच्चे तेल के आयात में वृद्धि के कारण व्यापार घाटा जो है दो गुने से बढ़कर अट्ठाईस दशमलव छः आठ बिलियन यूएस डॉलर हो गया। तो वाणिज्य मंत्रालय की ओर से शनिवार को जारी शुरुआती आंकड़ों के मुताबिक इस साल अगस्त में आयात सैंतीस फीसदी बढ़ाकर मतलब बढ़कर इकसठ दशमलव छः आठ अरब डॉलर हो गया था। जी हाँ, थर्टी सेवन परसेंट जो है वो वृद्धि हुई थी आयात में। अगस्त 2021 में यह व्यापार घाटा जो है ग्यारह दशमलव सात एक यूएस डॉलर मतलब बिलियन डॉलर था। तो इस प्रकार हम देख रहे हैं कि जो है जो काफ़ी ज़्यादा जो हम Petroleum प्रोडक्ट्स जो है इंपोर्ट कर रहे हैं, इस वजह से ऐसी स्थिति उत्पन्न हुई है। लेकिन निर्यात में पिछली गिरावट नवंबर 2020 में दर्ज की गई थी, जब शिपमेंट में जो है आठ दशमलव सात चार परसेंट की गिरावट आई थी। तो अप्रैल से अगस्त की मतलब 2022-23 के दौरान जो है निर्यात ने सत्तर दशमलव एक दो परसेंट की वृद्धि के साथ एक सौ बानवे दशमलव पाँच नौ बिलियन यूएस डॉलर दर्ज किया। तो करंट जो ये वित्तीय ईयर है इसकी जो है पाँच महीने की अवधि के दौरान आयात जो है पैंतालीस दशमलव छः चार परसेंट बढ़कर तीन सौ सत्तर दशमलव आठ एक यूएस डॉलर हो गया, बिलियन डॉलर हो गया। तो इस वित्त वर्ष में जो है अप्रैल अगस्त में व्यापार घाटा भी बढ़कर जो है एक सौ पच्चीस दशमलव दो दो अरब डॉलर हो गया था, जो पिछले साल की समान अवधि में तिरपन दशमलव सात आठ अरब डॉलर था। जी हाँ, जो पिछले वर्ष था उस समय हमारा जो व्यापार घाटा था उससे तकरीबन उसमें बहुत ज़्यादा, तकरीबन आप देख रहे हैं कि सत्तर अरब डॉलर का ज़्यादा जो है इजाफा हो गया है व्यापार घाटा में पिछले वर्ष की तुलना में। तो अगस्त में तेल आयात जो है या जो Petroleum इंपोर्ट था वो छियासी दशमलव चार चार परसेंट बढ़कर सत्रह दशमलव छः बिलियन यूएस डॉलर हो गया था। हालांकि जो गोल्ड इंपोर्ट है ना, मतलब सोने का आयात है, वो सैंतालीस दशमलव पाँच चार परसेंट घट गया, तो तीन दशमलव एक पाँच एक अरब डॉलर ही रहा है, ऐसा जो है डेटा से बता पता चलता है। फिर भी जो है वाणिज्य सचिव बी वी आर सुब्रमण्यम है, उन्होंने आंकड़ों पर यहाँ मीडिया को जानकारी देते हुए कहा कि 2022-23 के दौरान देश का कुल निर्यात जो है साढ़े चार सौ अरब डॉलर को पार कर जाएगा। तो उन्होंने एक अच्छी बात भी बताई है। देखिए जो है हम Petroleum इंपोर्ट इस समय बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। आप जाने मार्केट में जो है फ्यूल की जो है प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गई है रशिया यूक्रेन के कारण।
काफ़ी ज़्यादा बहुत सारे वस्तु में शॉर्टेज हो गई, लेकिन हम अधिकांश जो फूड प्रोडक्ट्स उन्हें तो हम स्वयं ही प्रोड्यूस कर लेते हैं, लेकिन जो Petroleum प्रोडक्ट हैं इस तरह की कुछ चीज़ें तो हम बाहर से हमें इंपोर्ट करनी ही पड़ेगी, उसी कारण ये जो है बाहर पड़ा हुआ है। तो वस्तुओं के निर्यात में हम इस वित्त वर्ष में साढ़े चार सौ बिलियन यूएस डॉलर पार कर लेंगे। उन्होंने बताया कि उनका आंतरिक लक्ष्य चार सौ सत्तर बिलियन यूएस डॉलर है, तो जो सर्विस एक्सपोर्ट है वो तीन सौ बिलियन यूएस डॉलर तक पहुंच जाएगा। इसलिए इस वित्त वर्ष में कुल साढ़े सात सौ बिलियन यूएस डॉलर होगा, जबकि पिछले वित्त वर्ष में यह छः सौ छिहत्तर बिलियन यूएस डॉलर था। तो ऐसा नहीं है कि जो मतलब सिर्फ हम इंपोर्ट ही करेंगे, हम एक्सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा करेंगे, लेकिन जो पिछले साल के जब मुकाबले में हम कंपेयर करेंगे तो कहीं ना कहीं जो है Trade Deficit ज़्यादा होगा। उन्होंने कहा कि सभी निर्यातकों के ऑर्डर बुक भरे हुए हैं, लेकिन निष्पादन के मामले में ऑर्डर में देरी हो रही है और उन्होंने कहा कि यह एक अनिश्चितता ही है। इसके अतिरिक्त उन्होंने कहा कि what is the reason for the flat growth in export, जी हाँ, जो फ्लैट ग्रोथ है एक्सपोर्ट्स में उसका क्या कारण है। तो मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने और कुछ उत्पादों की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए हमने जो है गेहूं, स्टील, आयरन, अयस्क जो प्लेट पैलेट थे और कुछ सामान पर जो है निर्यात शुल्क जैसे, जैसे कुछ प्रतिबंध लगाए हैं। इसके अतिरिक्त जो है सामूहिक रूप से इन क्षेत्रों में निर्यात में एक निश्चित गिरावट का कारण भी बना हुआ है। तो सेवाओं के निर्यात पर उन्होंने कहा कि हम हर महीने लगभग पच्चीस बिलियन यूएस डॉलर का जो है सेवाओं में निर्यात कर रहे हैं। यह जो है परिवहन और यात्रा चूँकि बहाल भी हो गई है, मतलब जो ट्रेवलर ट्रेवल और ट्रांसपोर्ट्स वाली स्थिति वो भी अब एक्सपेंड हो एक्सपेंड हो गई है, चूँकि कोविड नाइन्टीन के दौरान ये जो है काफ़ी ज़्यादा आप देख रहे थे कि प्रतिबंध लगा हुआ था। उन्होंने कहा कि जो है वस्तुओं और सेवाओं में व्यापार संतुलन 160 से 180 बिलियन यूएस डॉलर के बीच रहेगा। उन्होंने कहा कि जो सी ए डी है ना, मतलब करंट अकाउंट डेफिसिट, वो कहीं ना कहीं तीन प्रतिशत के दायरे में रहेगा। यह बुरा नहीं है, लेकिन हमें इसके बारे में सावधान रहने की ज़रूरत है, क्योंकि हमें अन्य उपाय करने की भी ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि जो है सरकार सक्रिय रूप से इसमें लगी हुई है। उन्होंने ये भी कहा कि वो जो वित्त मंत्रालय के संपर्क में है कि व्यापार संतुलन बाहर न जाए, वो नियंत्रण में रहे। उनके साथ जो है यूके, यूएई और ऑस्ट्रेलिया के साथ बहुत जल्द जो है ना, मतलब जी हाँ, भारत जो है ना बहुत जल्द इन देशों के साथ जो है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करने वाला है, जो कि इस वर्ष या हो सकता है अगले वर्ष दो हज़ार तेईस तक ये आसानी से हो जाएगा, जो कि निर्यात में निर्यात को और ज़्यादा बढ़ावा देंगे एक्सपोर्ट्स को। चीन के साथ व्यापार के बारे में पूछे जाने पर उन्होंने कहा कि चालू मतलब जो चालू वित्त वर्ष है अप्रैल से अगस्त के दौरान निर्यात जो है एक्सपोर्ट पैंतीस दशमलव छः प्रतिशत घटकर छः दशमलव आठ अरब डॉलर रह गया है। यह जो हमारा चीन को जो एक्सपोर्ट था ना उसमें बहुत ज़्यादा कमी हुई है, तकरीबन thirty five point six percent घट गया है। और जो पिछले साल की अवधि थी उसमें लगभग दस दशमलव छः अरब डॉलर का हमको घाटा हुआ था।
तो अप्रैल-अगस्त 2021 के दौरान जो है चौंतीस दशमलव एक बिलियन यूएस डॉलर के मुकाबले पहले पाँच महीनों के दौरान आयात अट्ठाईस प्रतिशत बढ़कर तैंतालीस दशमलव नौ बिलियन यूएस डॉलर हो गया। उन्होंने यह भी बताया कि नई जो विदेश नीति व्यापार नीति है ना, वो तीस सितंबर से पहले ही जारी कर दी जाएगी। जो सुब्रमण्यम जी हैं मतलब उन्होंने कहा कि एक अक्टूबर से शुरू होगा, इसलिए आप बहुत सारे उपाय देखेंगे। और उनसे ये भी पूछा गया कि जो इस समय पाकिस्तान में क्राइसिस चल रही फ्लड वाली, उस पर जो है भारत का क्या रुख है, तो उन्होंने यह पूछे जाने पर बताया कि पाकिस्तान में जो बाढ़ के कारण खाद्यान्न के आयात के लिए भारत से संपर्क किया है। उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने वो देश की स्थिति को बहुत स्पष्ट कर दिया है। उन्होंने सहायता आदि की पेशकश की है, जो होगा वह सामान्य नियमों का पालन करेंगे और जो राजनयिक और अन्य चैनल है उससे। देखिए अभी तक जो है ना वो पाकिस्तान की ओर से कोई डायरेक्टली एक हमें मतलब कांटेक्ट नहीं किया गया। हमारे प्रधानमंत्री जी ने वहाँ पे जो बाढ़ आई थी उसके बारे में तो संवेदनाएं व्यक्त की थी, दुख व्यक्त किया था कि और कहा था कि वो जो है उन पाकिस्तान के नागरिकों के साथ हैं, वहाँ के लोगों के साथ है, बहुत जल्द भगवान ने मतलब ईश्वर उन्हें इस आपदा से समाधान करें। लेकिन जो है ना अभी पाकिस्तान की ओर से कोई ऐसी स्थिति नहीं आई हुई कि हम व्यापार प्रारंभ करें। और जो है व्यापार जो है पाकिस्तान ने ही जो है धारा तीन सत्तर जब कश्मीर में हटाई गई थी उसी के परिणाम स्वरूप उन्होंने एक तरफा व्यापार जो है बंद कर दिया था। तो यह रीजन उन्हीं का है कि ये जो है व्यापार प्रारंभ करने की जो स्थिति ना वो पाकिस्तान ही शुरू करेगा, भारत तो शुरू कर नहीं सकता। उन्होंने कहा कि आयात वृद्धि मजबूत वृद्धि और जो भारतीय अर्थव्यवस्था के मजबूत बुनियादी ढांचे के कारण जो घरेलू अर्थव्यवस्था की मांग है ना वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत है। तो मूल्य के संदर्भ में आयात में वृद्धि मात्रा और कीमत कारकों के संयोजन के कारण हुई है। अगस्त 2022 में जो इंपोर्ट वैल्यू थी उसमें वृद्धि वो कमोडिटी समूह जैसे कोयला, कोक और ब्रिकेट्स, इन सभी में Petroleum कच्चे और उनके कच्चे उत्पाद या गैस जो है वो कार्बनिक और अकार्बनिक रसायनों में देखी गई थी। इसके अतिरिक्त जो वनस्पति खाद्य तेल है उनकी उनमें देखी गई थी। तो इस कारण से जो है आयात मूल्य में काफ़ी ज़्यादा वृद्धि हुई थी। तो प्रमुख निर्यात उत्पादों में जिन क्षेत्रों में सकारात्मक वृद्धि की गई है उनमें जो है इलेक्ट्रिक कंपोनेंट्स हैं और जो है इक्विपमेंट्स हैं, राइस है, केमिकल्स हैं। अगस्त में जिन क्षेत्रों में नकारात्मक वृद्धि दर्ज की गई थी उनमें जो है इंजीनियरिंग और जो है gems, garments, textiles, different type of plastics, तो इन सभी चीज़ों में जो है मतलब नकारात्मक वृद्धि देखी गई थी। जो कि जो है इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट, चावल, रसायन, विभिन्न रसायनों में जो है वृद्धि मतलब सकारात्मक वृद्धि दर्ज की गई थी। तो इस प्रकार से कहा जा रहा है फेडरन फेडरेशन ऑफ जो इंडियन एक्सपोर्ट ऑर्गेनाइजेशन है फीओ, उसके अध्यक्ष ए शक्तिवेल ने कहा कि चीन सहित दुनिया भर की प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं में वैश्विक मंदी की स्थिति उत्पन्न हो गई है। तो ऐसी स्थिति में उन्होंने कहा कि मन जो यह मंदी है ना, ये वैश्विक विकास प्रक्रिया के समग्र पूर्वानुमान को और ज़्यादा प्रभावित करेगी। उन्होंने कहा रूस, यूक्रेन और जो ताइवान और चीन का संकट है यह भी मुद्रास्फीति के कारण जो है आपूर्ति पक्ष में व्यवधान लगभग सभी अर्थव्यवस्थाओं को प्रभावित कर रहा है। तो क्योंकि क्रय शक्ति भी कम हो गई, जिससे जो प्रभाव है सभी पर ही पड़ेगा। इस तरह से जो की जो मांग है ना वो मंदी का भी संकेत दे रही है। यदि स्थिति ऐसी रह गई तो काफ़ी ज़्यादा मतलब Trade Deficit होगा, हमें नहीं होगा अन्य देशों को भी होगा और जो है व्यापार काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होगा। देखिए इससे जो है बहुत सारे खाद्य वस्तुओं के दाम बढ़ेंगे, इक्विपमेंट्स के दाम बढ़ेंगे, इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स चाहे सेमीकंडक्टर्स हो हो सिलिकॉन या फिर लिथियम बैटरीज हों, डिस्प्लेज हो, इन सभी चीज़ों के दाम बढ़ेंगे। इसके अतिरिक्त जो अन्य प्रोडक्ट्स हैं वो बढ़ेंगे, साथ में टेक्सटाइल्स या फिर जो प्लास्टिक्स सप्लाई है वो भी प्रभावित होगी। तो इस प्रकार पूरा सप्लाई चेन ही प्रभावित हो जाएगा लगभग। तो उन्होंने कहा कि वो मना रहे, मतलब ऐसी आशा कर रहे हैं कि जो रूस यूक्रेन के जो युद्ध है किसी प्रकार से रुक जाए और जो है जो चीन ताइवान संकट है ना यह और आगे ना बढ़े, इसी पर इनका समाधान हो जाए। तो ये भी देखा जा रहा है, लेकिन यदि ऐसा नहीं हुआ तो वैश्विक मंदी के संकेत तो काफ़ी ज़्यादा हैं ही। तो इस प्रकार से हम देखें कि जो भारतीय अर्थव्यवस्था है वो मतलब इस अगस्त के महीने में जो काफ़ी ज़्यादा Trade Deficit से जूझ रही थी। उन्होंने कहा यह तीन प्रतिशत से तक हो सकता है, लेकिन तीन प्रतिशत से ज़्यादा ना हो, चूँकि तीन प्रतिशत से यदि अंदर रहेगा तो ये ऐसा माना जाएगा कि हम ये नियंत्रण में है Trade Deficit. तो फिर भी अब देखते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था कहाँ जाएगी। ऐसा माना जाएगा कि 2030 तक जो है हम जो है यूके को सरपास करके दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएंगे।